नमस्कार दोस्तों दोस्तों सूरज की तरह चांद भी हमारे प्रत्वी के लिए काफी मेहत पूर्ण है चांद को प्रत्वी का उग्रह माना जाता है लेकिन दोस्तों क्या हो अगर अचानक रात के समय चांद फट जाए और इस नजारे को हम साफ साफ देख सकें चांद के अचानक फटने से हमारी जिंदिगी पर क्या असर पड़ेगा इससे हमें कोई समश्या होगी या नहीं तो चलिए दोस्तो आज इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे कि क्या हो अगर चांद अचानक फट जाए तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं चांद हमारी प्रत्वी से 3,84,000 किलो मेटर दूर है चांद की गुरूत्विय शमता के कारण प्रत्वी अपने अक्स पर 23.5 डिगरी जुकी हुई है चांद के वज़े से ही प्रत्वी अपने अक्स पर गूमती रहती है अगर चांद अचानक फट जाए तो चांद की गुरूत्वे शक्ति खत्म हो जाएगी और प्रत्वी अंध्रिक्स में स्वतंत रूप से गूमती हुई कहीं पर भी चली जाएगी जिससे धर्ती का जुकाओ भी जीरो डिग्री हो जाएगा और प्रत्वी पर मोजूद समस्त मोसम समाप्त हो जाएगे अगर चांद अचानक फटता है तो प्रत्वी चांद के टुकडों को गुरूत्वा कर्शन के कारण धर्ती पर खेंच लेगी और एस्ट्रोइड की तरह चांद के टुकडे प्रत्वी पर गिरने लगेंगे जिससे भी मानव का अस्तित्व खत्म हो सकता है साती धर्ती पर कहीं बदलाव आएंगे बुकम बाड सुनावी भी आ सकती है अगर चांद नहीं होता तो रात के समय में हमें बिना प्रकास के कुछ भी दिखाई नहीं देगा अगर चांद नहीं रहेगा तो 24 गंटे में से 8-9 गंटे कम हो जाएंगे और एक दिन सिर्फ 12 गंटों का ही रह जाएगा दोस्तो इससे पता चलता है कि अगर चांद नश्ट हो जाएगा तो प्रत्वी पर मानव जीवन भी खत्रे में आ सकता है दोस्तो आपको क्या लगता है चांद के नश्ट होने से प्रत्वी पर और क्या क्या बड़े बदलाव आ सकते हैं इस सवाल का जवाब जरूर दे दोस्तों अगर इस वीडियो में आपको थोड़ा भी कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे खाली लाइक के बटन को दबा कर उसे पूरी तरह से काला कर दीजिए साथ ही चैनल के सब्सक्राइब बटन को दबा कर तोड़ दीजिए और चैनल की घंटी बजाना मत बूलना वरना आप आने वाली वीडियो मिस कर सकते हैं वीडियो को लाश्ट तक देखने के लिए शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले